हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी और कैसी चल रही है आप सभी की board exams की प्रिपरेशन। आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और काफ़ी अच्छे से अपनी प्रिपरेशन कर रहे होंगे। इस आपकी इस प्रिपरेशन को बूस्ट करने के लिए एक वीडियो लेकर आया हूँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस पर क्लिक किया है तो पूरी लास्ट तक देखने देख के जाना। इस वीडियो के अंदर आपकी बुक वन, history की बुक वन, जो कि ये वाली बुक है, पार्ट वन ऑफ history, इस चैप्टर इस बुक के जो भी चार चैप्टर्स हैं उनके मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs यहाँ पर मैं कवर कराने वाला हूँ, जो कि एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट MCQs हैं। इस you know book के अंदर चार चैप्टर्स हैं, चारों चैप्टर से यहाँ पर मैंने पंद्रह सोलह MCQs लिए हैं, तो टोटल सिक्सटी प्लस MCQs यहाँ पर इस वीडियो के अंदर हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs हैं। अब आपके MCQs भी एक टाइप के नहीं आने वाले, अलग-अलग टाइप के आने वाले हैं। जैसे कि भाई कोई सिंपल फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन वाला क्वेश्चन है, या फिर डेट डेट वाला क्वेश्चन है, या फिर कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। तो जो भी अलग-अलग टाइप के MCQs आएंगे, assertion reason based, picture based, वो सारे कवर करूंगा इस वीडियो के अंदर। और यहाँ पर मैं आपको कोई भी अगर क्वेश्चन आपको नहीं भी आता तो आपको कैसे सॉल्व करना है, अगर आपको दो ऑप्शन में कन्फ्यूजन है एग्जाम के अंदर, तो कैसे आप उसका आंसर पता लगाओगे और कैसे आपको एजर्शन रीजन वाले क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो कुछ आपको बहुत सारी टिप्स वगैरह भी जानने को मिलेंगी। और जो भी यहाँ पर मैं एमसीक्यू आपको दिखाऊंगा वहाँ पर मैं आपको कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी दूंगा कि भाई इस यहाँ you know topic से और क्या एमसीक्यू बन सकता है। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, चालीस से पचास मिनट की या फिर चालीस मिनट तक रखूँगा, तो इतने टाइप की हो सकती है, इतनी ड्यूरेशन की। वीडियो को पूरा लास्ट तक देख लेना, इंपॉर्टेंट वीडियो है, टाइम मत देखना इसका, ये देखना कितनी इंपॉर्टेंट है। और आपको इसकी इंपॉर्टेंस अपने एग्जाम में ही पता लगेगी जब आप वहाँ पर जाओगे और इससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में देखोगे। ठीक है, करना क्या है आपको, नोटबुक निकाल लो। ठीक है, तो जो भी क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आएगा पहले आप उसको अपनी नोटबुक में लिख लेना, उसके बाद देखना कि भाई मेरा सही है या गलत है। गलत होगा मिस्टेक पता लगाना क्या मिस्टेक है, कैसे आप उसको you know आपको उसको समझना है, जो मैं आपको उसके बाद एक्सप्लेनेशन दूंगा, और फ्यूचर में ये मिस्टेक नहीं करनी है। चलिए फिर बुक वन स्टार्ट कर रहे हैं। MCQs इंपॉर्टेंट है 2023 board exams के लिए। और यहाँ पर स्टार्ट कर रहा हूँ, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आएगा, चैप्टर वाइज हम चलेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सो चैप्टर नंबर वन है ब्रिक बीट्स एंड बोन्स। यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर पहला एमसीक्यू है, इनमें से आपको सिटीज़ बतानी है, which of the cities of the Harappan civilization जो कि हरियाणा को बिलोंग करती हैं। तो देखो यहाँ पर मैं ज़्यादा रुकूंगा नहीं हर क्वेश्चन के बाद, वरना वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी। क्वेश्चन आते ही पूरा वीडियो को पॉज कर लेना पहले, उसके बाद अपनी नोटबुक में अटैम्प्ट कर लो कि भाई ये इसका आंसर है। देखो आप इसके अकॉर्डिंग चलोगे ना जो मैं आपको बता रहा हूँ, तो आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा और अपनी मिस्टेक्स भी पता लगेंगी कि क्या मैं मिस्टेक कर रहा हूँ और कौन से क्वेश्चन मुझे आते भी हैं। ठीक है, उसके बाद आप सोल्यूशन देखना। तो वीडियो को मैं यहाँ पर मतलब जो भी क्वेश्चन होगा उसको पहले मैं समझाऊंगा, उसके बाद वीडियो को पॉज कर लेना और आंसर आपको देना है। तुरंत मैं आंसर बता दूंगा, वीडियो में ज़्यादा मैं रुकूंगा नहीं ताकि बड़ी ना हो जाए।
तो यहाँ पर पहला आपका जो क्वेश्चन है, which of these site of Harappan civilization जो कि हरियाणा को बिलोंग करती हैं, तो वो कालीबंगन है, लोथल है, कालीबंगन है, लोथल है, या फिर बानावाली है, या फिर शॉटुगाई है। क्या इसका आंसर है? अटैम्प्ट करो अपनी नोटबुक में। तो इसका जो हमें आंसर देखने को मिलता है वो है, तो यहाँ पर जो आंसर है that is यहाँ पर बाल-, बानावाली, बानावाली इसका आंसर है। क्योंकि देखो कालीबंगन हमें कहाँ देखने को मिलता है? राजस्थान में, ठीक है। लोथल कहाँ देखने को मिलता है? गुजरात में। और शॉटुगाई कहाँ पर है? अफगानिस्तान के अंदर। तो यहाँ पर बानावाली है जो कि लोकेटेड है हरियाणा में, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन आई होप आपका सही हुआ होगा, अपना स्कोर नीचे कमेंट में करना। Question number second is which of these is the feature of Harappan civilization. तो इनमें से कौन सा फीचर है हड़प्पन सिविलाइजेशन का? पहला है urban planning, town planning, citadel and lower town, या फिर सभी के सभी। तो यहाँ पर सभी के सभी जो थे वो फीचर थे हड़प्पन सिविलाइजेशन के। अर्बन प्लानिंग भी होती थी, टाउन प्लानिंग भी थी, सीटाडल, लोअर टाउन सब हमें देखने को मिलता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री है, from where did Harappans get gold. तो वो हड़प्पन पीपल गोल्ड कहाँ से लाते थे? तो साउथ इंडिया से, सेंट्रल इंडिया से, हिमालयन रीजन से, या फिर छोटा नागपुर प्लेट्यू। तो सिंपल है, कोलार फील्ड थी साउथ इंडिया की, वहाँ से कर्नाटका में लोकेटेड है, वहाँ से वो गोल्ड को ला-, लाते थे। क्वेश्चन नंबर फोर यहाँ पर है, the great bath was found in which town of the Indus valley civilization. तो यहाँ पर जो ग्रेट बाथ हमें देखने को मिलता है वो कौन से इंडस वैली सिविलाइजेशन के टाउन से देखने को मिलता है? तो वो मोहनजोदारो से मिलता है देखने को, हड़प्पा से, चान्हुदारो या फिर लोथल। तो क्या इसका करेक्ट आंसर होगा? तो हमें ग्रेट बाथ देखने को मिलता है मोहनजोदारो से, और ग्रेट बाथ के ऊपर तीन मार्क का क्वेश्चन बन सकता है, तो इसके बारे में पढ़ लेना। इंपॉर्टेंट थ्री और एट मार्क के क्वेश्चन के ऊपर भी मैं वीडियो लेकर आ जाऊंगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर फाइव है, which towns in the Indus valley civilization had no citadel. तो ऐसा कौन सा टाउन था जहाँ पर हमें सीटाडल देखने को नहीं मिलता? सो मोहनजोदारो, हड़प्पा, चान्हुदारो या फिर लोथल। सो ये है चान्हुदारो जहाँ से हमें कोई भी सीटाडल देखने को नहीं मिलता। सीटाडल क्या था? एक ऐसा स्ट्रक्चर था जो कि हाइट पे बना हुआ था, ठीक है। और ये माना जाता है कि मे बी यहाँ पर जो वेल्दी क्लास थी, पावरफुल क्लास थी, उनके लिए ये था। बाकी लोअर टाउन देखने को मिलता है जो कि इतनी हाइट पे नहीं था। यहाँ पर हमें देखने को मिलता है नॉर्मल लोग रहते थे, common people. Question number six यहाँ पर है, where were large granaries found. तो लार्ज ग्रेनरीज क्या होती हैं? स्टोर हाउस, जहाँ पर हम कुछ भी स्टोर कर सकते हैं। तो वो हमें कहाँ देखने को मिलते हैं? सो लोथल एंड धोलावीरा, कालीबंगन, बानावाली, हड़प्पा या फिर मोहनजोदारो। तो कॉमन है, इसका आंसर सिंपल है, हड़प्पा और मोहनजोदारो से देखने को मिलेंगी। भाई ये इंपॉर्टेंट साइट थी, तो यहाँ पर ही लार्जेस्ट प्रोडक्शन होती थी और वहाँ पर ही ये स्टोर करते थे ग्रेन्स को। इससे ही तो हमें पता चला कि उनकी जो इकोनॉमी थी that was surplus economy, ठीक है। So their economy was surplus economy.
Seven question, question number seven is consider the following statement. तो यहाँ पर कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन है, ये हार्ड नहीं होते, ईजी होते हैं, थोड़े कंसेप्चुअल होते हैं, लेकिन आपने चैप्टर को अच्छे से पढ़ा है, बेसिक आपको पता है चैप्टर का, तो आप आराम से सॉल्व कर सकते हो। तो consider the following statement regarding Indus valley civilization. तो आपको स्टेटमेंट कंसिडर करनी है इंडस वैली सिविलाइजेशन से रिलेटेड। यहाँ पर हमें पहली स्टेटमेंट देखने को मिलती है कि Harappan seal is the is probably the most distinctive feature of the Harappan civilization. देखो इन वाले क्वेश्चन में क्या करना, स्टेटमेंट पढ़ने से पहले नीचे देख लो क्या पूछा करेक्ट, ठीक है, अब आपको उसके अकॉर्डिंग चलना है। और इस इन वाले क्वेश्चन में आपको मैं एलिमिनेशन, सो एलिमिनेशन जो टेक्निक है वो आपको कैसे यूज़ करनी है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। So Harappan seal is probably the most distinctive feature of the Harappan civilization. ठीक है, हड़प्पन सील एक important you know distinctive feature थी हड़प्पन सिविलाइजेशन की। उसके बाद हमें कैनॉल के कैनॉल इरिगेशन के एविडेंस देखने को मिलते हैं शॉटूघाई से। मोहनजोदारो जो सिटी थी वो एक अनप्लान्ड मैनर में यहाँ पर लेट थी, और यहाँ पर जो कॉपर है वो कहाँ से लाते थे, कोलार रीजन जो है कर्नाटका का, वहाँ से वो लेकर आते थे। स्टेटमेंट आपको बतानी है कौन सी सही है। अटैम्प्ट कर लिया, बताऊँ इसका आंसर। देखो कैसे सॉल्व करोगे, क्या मोहनजोदारो अनप्लान्ड मैनर में थी? नहीं, तो सी तो इसका आंसर नहीं हो सकता, एलिमिनेट कर दो, ये ऑप्शन गया, ये ऑप्शन गया। अब आपको इन दोनों में से पता लगाना है, जिनमें से देखो बी डी तो कॉमन है, बी डी यहाँ भी है और बी डी इसमें भी है, यानी बी डी तो सही है, बस आपको ए के बारे में पता लगाना है, बी डी को तो देखो ही मत। सो ए के बारे में पता लगाना है, यानी the Harappan seal is probably the most distinctive feature of the Harappan civilization. Yes, Harappan seal हमें देखने को मिलती है जो कि एक इंपॉर्टेंट फीचर है हड़प्पन सिविलाइजेशन का, पढ़ा है हमने इसके बारे में। तो कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट होगी, ये ए बी डी। और आप बी और डी को भी देख लो, कैनॉल के हमें जो कैनॉल इरिगेशन के एविडेंस शॉर्ट उगाई से देखने को मिलते हैं। कॉपर वो मैंने आपको बताया अभी, copper, copper was brought from Kolar region of Karnataka. Sorry यहाँ पर क्वेश्चन में गोल्ड आएगा, गोल्ड, ठीक है, गोल्ड, गोल्ड आएगा इसका, तभी यहाँ पर हमारा जो आंसर होगा वो ए बी डी होगा। सो अगर आपने गोल्ड की वजह से कॉपर के अकॉर्डिंग इसको सॉल्व किया है तो उसको रहने देना, ठीक है। कॉपर नहीं लाते थे वो कर्नाटका से, कॉपर वो लेकर आते थे कहाँ से, राजस्थान से, जो खेतरी माइन है राजस्थान की, ठीक है, वहाँ से वो कॉपर लेकर आते थे। तो यहाँ पर गोल्ड आएगा, ये क्वेश्चन में मिस्टेक है, ठीक है, इसको करेक्ट कर लेना। क्वेश्चन नंबर एट है, consider the following statement about the seals of proto Shiva. तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, आपको स्टेटमेंट कंसिडर करनी है about the seals of proto Shiva. तो यहाँ पर क्या आपको देखने को मिलेगा, प्रोटो शिवा से रिलेटेड आपको स्टेटमेंट कंसिडर करनी है, ठीक है। सो पहली स्टेटमेंट है there is mention of a deity Rudra in ancient religious text, ठीक है। उसके बाद later on Rudra word was use for Shiva, और Rudra is not mention as Pashupati in Rigveda, और डिपिक्शन जो है Pashupati does not match the mention of Rudra in Rigveda. तो स्टेटमेंट आपको करेक्ट बतानी है कौन सी सही स्टेटमेंट है।
तो इसका आंसर देखो क्या होगा, देखो स्टेटमेंट बारी बारी पढ़ो। There is a mention of a deity deity Rudra in ancient religious text. तो एंशिएंट जो रिलीजियस टेक्स्ट है उसमें हमें वर्ड रुद्र, रुद्र देखने को मिलता है, कहाँ पर? ऋग्वेद के अंदर। तो ये स्टेटमेंट सही है। और ये जो वर्ड रुद्र है ना, इसको बाद में शिवा के लिए, लॉर्ड शिवा के लिए यूज़ किया जाने लगा, ये भी स्टेटमेंट सही है, दोनों स्टेटमेंट सही हैं। और जो रुद्र है ना, वो एक तरीके से जो हमें पशुपति सील देखने को मिलता है, यानी कि Rudra is not mention as Pashupati. Rigveda में जो रुद्र मेंशन है वो एज अ पशुपति मेंशन नहीं है, lord of gods, lord of elephant mention नहीं है, एज अ पशुपति मेंशन नहीं है, खाली वहाँ पर रुद्र लिखा है। और जो डिपिक्शन है पशुपति शील का does not match the mention of Rudra in Rigveda. तो जो depiction of Pashupati does not match the mention of Rudra in Rigveda. तो जो पशुपति का जो हमें डिपिक्शन देखने को मिलता है वो मैच नहीं करता रुद्र को, रुद्र जो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है ऋग्वेद में। यानी कि देखो रुद्र अलग है जो कि ऋग्वेद में हमें उसका जिसका जिक्र हमें ऋग्वेद में देखने को मिलता है वो रुद्र अलग है, और ये जो डिपिक्शन है पशुपति का वो मैच नहीं करता। तो यहाँ पर हमें सारी की सारी स्टेटमेंट सही देखने को मिलती हैं। सो जो एट है उसका आंसर हमें क्या देखने को मिलेगा, ए। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर हमारा क्वेश्चन है, question number nine is find the correct matching pair. तो यहाँ पर मैच करना है आपको करेक्ट मैचिंग पेयर। तो फायर ऑल्टर्स कोट डीजी से देखने को मिलते हैं, शैल objects Rakhigarhi, black clay jar Chanhudaro से, और टेराकोटा बुल बानावाली से। तो यहाँ पर आपको मैच करने हैं पेयर कौन से सही हैं। फायर ऑल्टर्स हमें कोट डीजी से देखने को नहीं मिलते, कहाँ से देखने को मिलते हैं हमें? हमें जो यहाँ पर जो साइट हो गई लोथल या फिर कालीबंगन, वहाँ से फायर ऑल्टर्स हमें देखने को मिलते हैं। सो लोथल या फिर कालीबंगन। शैल ऑब्जेक्ट हमें राखीगढ़ी से देखने को नहीं मिलते, बल्कि हमें नागेश्वर, बालाकोट जैसी साइट से देखने को मिलते हैं। ब्लैक क्ले जार हमें कहाँ से देखने को मिलता है? सो ब्लैक क्ले जार हमें देखने को मिलता है चानूदारों से नहीं, हड़प्पा से, ठीक है, हड़प्पा से। और टेराकोटा बुल बानावाली में हमें देखने को मिलता है। So D is the correct answer. Question number ten यहाँ पर डेट बेस्ड क्वेश्चन आ गया, ठीक है। आपको यहाँ पर जो मेजर हड़प्पन जो सिविलाइजेशन है उसकी डेट आपको बतानी है। सो यहाँ पर जो डेट होगी वो क्या होगी, ये, अ, फाइव सेवन डबल ज़ीरो से फोर फाइव डबल ज़ीरो होगी, या फिर ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड से नाइनटीन हंड्रेड, या फिर नाइनटीन हंड्रेड से थर्टीन हंड्रेड, या फिर थर्टीन हंड्रेड से one zero five zero B C E. तो क्या इसका आंसर होगा? दैट इज सिंपल है, ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड से नाइनटीन हंड्रेड बी सी ई। और यहाँ पर आपको देखो एक तरीके से ये भी ऑप्शन दिया जा सकता है, यहाँ पर आप फटाफट से इसको बस ये देखो और सही कर दो। अगर यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड नाइन से नाइनटीन हंड्रेड सी ई गिवन है तो वो आंसर नहीं होगा। You have to check this also, B C E क्या इसके पीछे सफिक्स लगा हुआ है, ठीक है। Question number eleven is why is Harappan script called enigmatic. Enigmatic मतलब मिस्टीरियस। क्यों हड़प्पन स्क्रिप्ट को मिस्टीरियस बोला गया है? सो, ये पिक्टोग्राफिक थी, यूनिफॉर्म थी इसलिए, या फिर इसको लेफ्ट से राइट लिखा जाता था इसलिए, या फिर इसको अभी तक हम रीड नहीं कर पाए हैं इसलिए, या फिर ये कॉमन फीचर दिखाती है राइटिंग का।
तो जो इसका करेक्ट आंसर है वो है सी, क्योंकि इसको हम अभी तक डिसाइफर नहीं कर पाए हैं। लेकिन अगर यहाँ पर हमें ये देखने को मिलता, इसका आंसर सी है, लेकिन ये भी रीज़न इसका हो जाता एनिग्मेटिक का, अगर यहाँ पर गिवन होता कि राइट से लेफ्ट, तो वो ऐसे लिखते थे। देखो हम कहाँ से लिखते हैं, हम ये लेफ्ट है हमारा, ये मेरा राइट है, तो यहाँ से हम ऐसे लिखेंगे, लेकिन वो राइट से लेफ्ट लिखा करते थे क्योंकि यहाँ पर हमें क्रैम्पिंग देखने को मिली है, थोड़ा भिच्चम भिच्चा यहाँ पर देखने को मिलता है। और अगर हम लिखते हैं, हम लिखते हैं तो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। तो इसके थ्रू पता लगाया कि भाई यहाँ पर थोड़ा क्रैम्पिंग है, तो इट मीन्स वो किस तरीके से यहाँ पर वो they are writing from right to left, तो वो राइट टू लेफ्ट लिख रहे हैं, ठीक है, इस तरीके से हमें पता लगा। सो इसका आंसर हो जाएगा सी। उसके बाद यहाँ पर ट्वेल्थ क्वेश्चन है, that is picture based question. तो यहाँ पर आपको आइडेंटिफाई करना है गिवन फिगर को और नेम बताना है इसका, जो कि आर्कोलॉजिस्ट ने दिया है। तो ये प्रिस्ट किंग है, पशुपति है, मदर गॉडेस है या फिर रुद्र है। तो ये है प्रिस्ट किंग। क्वेश्चन ये वाला काफ़ी आता है, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन, तो इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या है, मोहनजोदारो के रिगार्ड में आपको स्टेटमेंट कंसिडर करनी है और बताना है कौन सा करेक्ट है। सो जो लोकल नेम है मोहनजोदारो का वो है माउंट ऑफ डेड, या फिर मोहनजोदारो जो है पाकिस्तान के सिंध प्रोविंस में है, या फिर ग्रेट बाथ को डिस्कवर किया गया है मोहनजोदारो से, और जो ट्रेसेस है कैनॉल्स के वो हमें कहाँ से देखने को मिलते हैं, वो जो ट्रेसेस है कैनॉल्स के वो हमें मोहनजोदारो से देखने को मिलते हैं। स्टेटमेंट करेक्ट बतानी है, तो ये तो हो ही नहीं सकता क्योंकि हमें शॉटूघाई, शॉटूघाई जो कि हमें अफगानिस्तान में एक प्लेस देखने को मिलती है, वहाँ से हमें कैनॉल के क्या देखने को मिले, ट्रेसेस। तो डी को कर दो एलिमिनेट, बिकॉज हमें करेक्ट बताना है, तो डी एलिमिनेट हो गया, खाली एक ही में डी दे रखा है, कोई बात नहीं। सो यहाँ पर हमें बताना, देखो लोकल नेम क्या था, mount of dead, yes statement correct है। मोहनजोदारो कहाँ पर लोकेटेड है, सिंध प्रोविंस में लोकेटेड है, पाकिस्तान के, सही है। ग्रेट बात हमें अभी हमने देखा था पहले दूसरे क्वेश्चन में, हमें मोहनजोदारो से देखने को मिलती है, मिलता है ग्रेट बाथ। सो इसका आंसर हो जाएगा ए बी सी, ये A B C, D statement incorrect है। उसके बाद आ जाते हैं एजर्शन रीजन वाले क्वेश्चन। एक मैंने वीडियो बना रखी है, एग्जाम्पल से समझाया कैसे एजर्शन रीजन वाले क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है, वो देख लेना। थोड़ा मैं यहाँ पर आपको बता दूं, देखो सिंपल ट्रिक है, पहले आप एजर्शन और रीजन दोनों को ये देखो क्या ये सही है या गलत है स्टेटमेंट। अगर देखो आपको देखने को मिलता है दोनों स्टेटमेंट सही है, तो आपको ये पता लगाना है। दू-, दूसरा स्टेप ये है कि क्या इन दोनों में कोई रिलेशन है, लिंक है, क्या पहली स्टेटमेंट, क्या जो you know जो यहाँ पर दूसरी स्टेटमेंट है वो रीज़न है पहली स्टेटमेंट का, जो पहली स्टेटमेंट गिवन है क्या जो दूसरी स्टेटमेंट है वो उसका रीज़न है। ये आपको पता लगाना है कि यहाँ पर पूछा जाता है कि भाई आर दोनों अगर सही हैं या फिर दोनों यहाँ पर सही हैं तो क्या आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन है एक ही, आर यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहा है ए को, रीज़न है उसका। ऐसे आपको लिंक पता लगाना है, कनेक्शन दोनों के बीच में। तो पहला स्टेप दोनों को सही पता लग, पता करो दोनों स्टेटमेंट सही है या नहीं है। अगर कोई भी स्टेटमेंट फॉल्स हो गई तो आप नीचे वाले ऑप्शन को देख लेना। यहाँ पर मैं आपको अभी एग्जाम्पल से समझाता हूँ, मतलब एक क्वेश्चन करके आपको समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन को रीड करो और अटैम्प्ट करो मेरे साथ।
एजर्शन दे रखा है आर्कोलॉजिस्ट यूज़ करते हैं कुछ स्ट्रैटेजीज फाइंड करने के लिए सोशल और इकोनॉमिक डिफरेंसेस पीपल के बीच में। इनमें से क्या क्या आता है कि वो स्टडी करते हैं बरियल्स को, आर्टिफैक्ट्स को, विच कैन बी डिवाइडेड, और जिनको हम डिवाइड कर सकते हैं यूटिलिटेरियन में और लग्जरीज में, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हमें जो रीज़न देखने को मिलता है वो रीज़न है valuable materials are not concentrated in large settlements. तो जो वैल्यूएबल, वैल्यूएबल मटेरियल था वो कंसंट्रेट नहीं था, मतलब लार्ज सेटलमेंट में नहीं देखने को मिलता, but rarely found in smaller settlement. वो स्मॉलर सेटलमेंट में हमें देखने को मिलता था। कोई भी वैल्यूएबल मटेरियल है तो वो हमें लार्ज बड़ी बड़ी सेटलमेंट में नहीं मिलता था देखने को, जैसे कि हड़प्पा मोहनजोदारो, बल्कि स्मॉल सेटल, स्मॉलर सेटलमेंट्स में देखने को मिलता था। तो यहाँ पर पहली स्टेटमेंट रीड करो, दूसरी यहाँ पर पहला ऑप्शन, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो पहला क्या बोलता है कि दोनों सही हैं और आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन है एक ही। दूसरा बोलता है कि आर दोनों सही हैं लेकिन आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है। और यहाँ पर तीसरी स्टे-, यहाँ पर तीसरा ऑप्शन है ए सही है आर गलत है, या फिर आर गलत, ए गलत है आर सही है, ठीक है। तो देखो पहला स्टेप, स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। पहला स्टेप क्या है ये मैं इसी क्वेश्चन में आपको बता रहा हूँ, स्टेप वाइज कैसे चलना है। ये पता लगाओ कौन सा सही है कौन सा गलत है, या फिर दोनों सही हैं स्टेटमेंट के बारे में। देखो स्टेटमेंट सही या गलत के बारे में पता लगाओ। सो लेट्स सी, आर्कोलॉजिस्ट यूज़ करते हैं कुछ स्ट्रैटेजीज को पता लगाने के लिए इकोनॉमिक डिफरेंसेस और सोशल डिफरेंसेस, और उनके लिए वो स्टडी करते हैं बरियल और बरियल और आर्टिफैक्ट्स, ठीक है, जिनको डिवाइड कर रखा है आर्टिफैक्ट्स को यूटिलिटेरियन में, लग्जरीज में। हाँ जी, स्टेटमेंट सही है। दूसरी स्टेटमेंट क्या, वैल्यूएबल मटेरियल खाली बड़े बड़े सेटलमेंट में मिलते थे, मतलब, अ, स-, सॉरी छोटे स्मॉल सेटलमेंट में मिलते थे, अ, वो लार्जर सेटलमेंट में नहीं थे। गलत स्टेटमेंट है, बल्कि हमें वैल्यूएबल मटेरियल बड़ी बड़ी सेटलमेंट में देखने को मिलते हैं, जैसे कि मोहनजोदारो, हड़प्पा, ये इंपॉर्टेंट साइट्स में। तो ये स्टेटमेंट गलत है पूरी रीज़न। सो यहाँ पर ये दोनों तो हो ही नहीं सकते, क्योंकि यहाँ पर आर को भी ट्रू बता रखा है, ठीक है, और यहाँ भी आर को ट्रू बता रखा है, ये ऑटोमेटिक इसका आंसर होगा। C will be the correct answer of this question. Next भी यहाँ पर यही वाला क्वेश्चन है, रीड करते हैं। यहाँ पर पहले आप देखो इसका आंसर दे दो, उसके बाद मैं आपको समझाता हूँ आंसर के साथ। पढ़ लिया आंसर, अपनी कॉपी में लिख लिया। चलिए देखते हैं। एजर्शन दे रखा है कि 1800 BCE आते आते जो most of the major Harappan sites थी वो खत्म हो गई, अबैंडन हो गई, और 1200 BCE आते आते यहाँ पर कंप्लीटली पूरी सिविलाइजेशन वैनिश हो गई। और 1900 BCE के बाद यहाँ पर एक रूरल वे ऑफ लाइफ आया जिसको हम बोलते हैं लेट हड़प्पन या फिर सक्सेसर कल-, सक्सेसर कल्चर्स एमर्ज हुआ, ठीक है। इसके पीछे क्या रीज़न दे रखा है कि भाई क्यों एंड हुई हड़प्पन सिविलाइजेशन, तो कई सारे रीज़न है, climatic change, deforestation, excessive flood, shifting and drying up of rivers, to over use of landscape, और ये सभी फैक्टर्स थे। All these factors may have weakened the civilization, but its ultimate जो एक्सटेंशन है वो ये माना जाता है कि भाई एक तरीके से कोई बड़ा डिस्ट्रक्शन हुआ होगा या फिर कोई इन्वेजन आया होगा।
अब देखो ये स्टेटमेंट सही है क्योंकि यहाँ पर हमें देखने को मिलता है भाई सिविलाइजेशन का एंड हो जाता है, और उसके साथ साथ यहाँ पर ये सिविलाइजेशन एंड होती है, उसे कई सारे रीजंस होते हैं, वो रीज़न इसमें पता रखे हैं। ये स्टेटमेंट भी सही है, ठीक है। इसका मतलब दोनों सही हैं। और क्या इसमें कोई दोनों में कनेक्शन है? हाँ जी कनेक्शन है, क्योंकि ये इसके रीज़न को बता रहा है, ये बता रहा है कि भाई डिक्लाइन हुई हड़प्पन सिविलाइजेशन, और ये वाला हमें बता रहा है पॉइंट कि भाई क्यों डिक्लाइन हुई, वाई। तो दोनों में कनेक्शन है। यहाँ पर जो है both A and R is true और आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन है, ये करेक्ट एक्सप्लेनेशन है इसकी, इस स्टेटमेंट को ये एक्सप्लेन कर रहा है आर, राइट। सो इसका आंसर क्या होगा? A will be the correct answer of this question, ठीक है। चैप्टर नंबर टू स्टार्ट हो रहा है। कितने स्कोर, कितना स्कोर रहा चैप्टर वन में, मुझे ओवरऑल बताना वैसे आप, लेकिन अभी आप देख लो कितना स्कोर रहा आपका। ऐसे ही आपको सभी चैप्टर का करना है। यहाँ पर हम चैप्टर चार तक चलेंगे, पूरी बुक वन कंप्लीट करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है, Ashoka is mentioned by which title in his inscription. तो उसके इंस्क्रिप्शन में अशोका के लिए क्या टाइटल यूज किया गया है? अशोका पियादसी, मेसा मेसातुवन अशोका, या फिर देवमपिया पियादसी, देवापुत्र Piyadasi. So C will be the correct answer, Devampiya Piyadasi, beloved of the god. Devampiya का मतलब बेलाउड ऑफ द गॉड, देवों में प्रिय है। पियादसी का मतलब एक ऐसा पर्सन जो बहुत बहुत काइंड है। तो ये टाइटल अशोका ने अडॉप्ट किया था, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है यहाँ पर, which of the following script were decipher by James Prinsep. James Prinsep officer थे in the East India Company, तो इन्होंने कौन सी दो इस स्क्रिप्ट को डिसाइफर किया? डिसाइफर का मतलब उसका मीनिंग पता लगाया, ठीक है। सो यहाँ पर पाली, प्राकृत, खारोष्टी, ब्राह्मी, तो कौन सी स्क्रिप्ट है यहाँ पर? सो आंसर है थ्री एंड फोर। तो यहाँ में यहाँ पर ब्राह्मी एंड खारोष्टी दो स्क्रिप्ट थी जिनके बारे में, जिनको डिसाइफर किया किसने? जेम्स प्रिंसेप। तो यहाँ पर ये भी देख लो, एक साइड मत देखना, दोनों साइड देखना क्वेश्चन के। ये क्वेश्चन भी बन सकता है, who decipher Brahmi and Kharosthi, so that will be the James Prinsep, ठीक है। जेम्स प्रिंसेप ने यहाँ पर इनको डिसाइफर किया। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है, धम्म महामतास कौन थे? तो स्पेशल रेवेन्यू ऑफिसर्स थे या फिर स्पेशल ऑफिसर्स थे जिनको लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए अपॉइंट किया अशोका ने, या फिर मैसेज जो है धम्म का उसको स्प्रेड करने के लिए अपॉइंट किया, या फिर जो यहाँ पर स्टॉप करने के लिए जो मैसेज जो है धम्म का उसको, उसका जो स्प्रेड है उसको स्टॉप करने के लिए इन्होंने अपॉइंट किया। तो क्या आंसर होगा? C will be the correct answer, special officers appointed by Ashoka to spread the message of Dhamma. तो धम्म का जो मैसेज है उसको you know spread करने के लिए इन्होंने धम्म महामत्ता नाम के ऑफिसर्स को अपॉइंट किया। तो Ashoka appointed which officers to spread the message of Dhamma, तो ये क्वेश्चन ही बन सकता है। तो वो ऑफिसर्स कौन क्या कहलाते थे? तो वो ऑफिसर्स थे धम्म महामत्ता। तो आपको ये भी याद होना चाहिए। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन में से दो तीन क्वेश्चन निकाल लिया करो।
क्वेश्चन नंबर यहाँ पर फोर है, why is the sixth century B C E, इसको क्यों टर्निंग पॉइंट माना जाता है इंडियन history में? क्योंकि यहाँ पर कई सारे स्टेट, सिटी, टाउन या फिर यूज ऑफ आयरन आ रहा था, या फिर emergence of state, city, town, या फिर dominance of Hinduism, dominance of Hinduism या फिर यूज ऑफ आयरन, मतलब या फिर नहीं, इसी में ये कॉमा लगा रखा है, emergence of Buddhism and Jainism, executive, extensive use of copper. तो इनमें से यहाँ पर कौन सा आंसर होगा? तो सिक्स्थ सेंचुरी बी सी ई को टर्निंग पॉइंट इसलिए माना जाता है क्योंकि यहाँ पर नए नए स्टेट्स आ रहे थे, सिटीज़ आ रही थी, टाउन्स आ रहे थे और आयरन का यूज़ हो रहा था, जिसकी वजह से एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ रही थी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर फिफ्थ क्या है, who appoint, who compose the Prayag Prashasti in praise of Samudragupta. तो किन, किसने अप, किसने कंपोज किया प्रयाग प्रशस्ति को, जो कि एक इंस्क्रिप्शन हमें देखने को मिलती है इन प्रेज ऑफ समुद्रगुप्त, जो कि गुप्ता रूलर थे, पावरफुल गुप्ता रूलर थे। तो किसने यहाँ पर कंपोज किया? वो थे कोर्ट पोएट। तो court poet Harisena was the court poet of Samudragupta, जिन्होंने प्रयाग प्रशस्ति नाम की प्रशस्ति को यहाँ पर क्या किया है, कंपोज किया है। अब यहाँ पर देखो ये भी आ सकता है कि भाई प्रयाग प्रशस्ति है जिसको कंपोज किया है court poet of which ruler, court poet of which ruler Harisena. तो हरिसेन जो कि कोर्ट पोएट है किस रूलर के जिन्होंने प्रयाग प्रशस्ति को कंपोज किया है, तो समुद्रगुप्त। तो इसी क्वेश्चन में से दो क्वेश्चन निकल गए ना, एक क्वेश्चन और निकल गया। कैपिटल बतानी है आपको मगध की। देखो इस वाले क्वेश्चन में ना ये नहीं पूछा कि भाई आपको पहली वाली कैपिटल बतानी है या फिर बाद वाली, तो कंसिडर कर लेना इस वाले क्वेश्चन में कि आपको इनिशियल कैपिटल बतानी है मगध की। सो इनिशियल कैपिटल मगध की वॉज दी राजागाहा, बाद में शिफ्ट करके इसको पाटलिपुत्रा कर दिया गया। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सेवन्थ है। वैसे आपको एग्जाम में यहाँ पर मेंशन होगा स्पेसिफिकली आपको कौन सा बताना है, दोनों यहाँ पर आप याद रखना। Consider the following statement about the Mauryan empire. तो आपको स्टेटमेंट कंसिडर करनी है अबाउट द मौर्यन एम्पायर। तो पांच मेन पॉलिटिकल सेंटर थे। मेगास्थनीज ने मौर्यन एम्पायर के बारे में अपनी बुक इंडिका में लिखा है। अशोका ने मौर्यन एम्पायर को 321 बीसी में फाउंड किया। अशोका ने यूज़ किया रिसोर्सेज को ताकि बुद्धिज्म को फैलाने के लिए अपने रिसोर्सेज का यूज़ किया। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? तो देखो अशोका ने क्या फाउंड किया था मौर्यन एम्पायर को, अलग से एकदम स्टेटमेंट चमक रही है, नहीं यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य लिखा होना चाहिए था। तो तीन यहाँ पर कट गया, यहाँ पर भी तीन है, यहाँ पर भी तीन है, automatic the answer will be C, one two four. लेकिन एग्जाम में ऐसा पॉसिबल नहीं है कि भाई यहाँ पर ऐसा गिवन हो ऑप्शंस, ठीक है। तो आप पता लगा सकते हो आराम से भाई पांच मेन पॉलिटिकल सेंटर थे, कौन कौन से थे। देखो यहाँ पर कैपिटल पाटलिपुत्रा, ठीक है, उज्जैन, तक्षशिला, स्वर्णागिरी, तोशाली, तो ये सारे पांच मेन पॉलिटिकल सेंटर्स थे। मेगास्थनीज ने इंडिका नाम की किताब लिखी है, ठीक है। और अशोका ने अपने रिसोर्सेज को यूज़ किया बुद्धिज़्म फैलाने के लिए, खुद वो बुद्धिज़्म को अडॉप्ट कर लेते हैं, ठीक है। और अपने अपने बेटे यहाँ पर महेंद्र और राज अपनी बेटी यहाँ पर जो संघमित्रा को वो भेजते हैं यहाँ पर श्रीलंका में ताकि बुद्धिज़्म फैले, ठीक है। श्रीलंका में वो भेजते हैं अपने डॉटर को, अपने सन को। तो यहाँ पर इन्होंने बुद्धिज़्म को फैलाया।
क्वेश्चन नंबर एट आपको बताना है कि अग्रहारा ग्रांट क्या होता है। तो एक ये लैंड होता है जो कि दिया जाता है किसको, ऑफिसर को उसकी सैलरी के बदले, या फिर एक ग्रांट ऑफ लैंड होता है जो कि टेंपल को दिया जाता है ताकि वो अपना देख रेख कर सके, या फिर एक टैक्स फ्री लैंड होता है जो कि, अ, रिस्ट्रिक्टेड टू ब्राह्मण, जो कि ब्राह्मण्स के लिए रिस्ट्रिक्टेड होता है, या फिर नन ऑफ द अबव। जिसने सी किया है गलत है आंसर। वाई? बिकॉज देखो यहाँ पर, यहाँ पर ये बता रहा है कि एक टैक्स फ्री लैंड होता है, ठीक है, यहाँ तक स्टेटमेंट सही है, लेकिन वो ब्राह्मण के लिए रिस्ट्रिक्टेड नहीं होता बल्कि ब्राह्मण को ही दिया जाता है। सो गिवन टू ब्राह्मण्स ओनली, तो ये स्टेटमेंट, और यहाँ पर वो उससे टैक्स भी कलेक्ट कर सकते हैं। ब्राह्मण्स को टैक्स नहीं देना, ब्राह्मण के लिए टैक्स फ्री है, लेकिन ब्राह्मण्स यहाँ से टैक्स कलेक्ट कर सकते हैं अग्रहारा लैंड से, ठीक है। सो यहाँ पर स्टेटमेंट, यहाँ पर ये जो ऑप्शन है डी, ये करेक्ट आंसर होगा इसका, ठीक है। तो आपको इस तरीके से ध्यान रखना है एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर नाइन है, which of the following were elaborate stone structure that emerge in the central and south India from the first millennium BCE. तो फर्स्ट मिलेनियम बीसीई में हमें बड़े-बड़े इलाबोरेट स्टोन स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं साउथ इंडिया में। तो साउथ इंडिया में हमें बड़े-बड़े यहाँ पर, अ, स्टोन स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं। तो वो क्या थे, उन्हें क्या कहते हैं, रॉक एडिक्ट्स हैं, या फिर पिलर एडिक्ट्स हैं, मेगालिथ्स हैं, या फिर केव टेम्पल्स हैं। तो वो हैं मेगालिथ्स, ठीक है। Question number ten is which of the following rulers identified themselves as Devputras and their statues have been found in shrines in Mathura as well as Afghanistan. तो कौन से रूलर्स अपने आप को देवापुत्रा का टाइटल उन्होंने अडॉप्ट किया और उनके जो स्टैचूज है वो हमें, अ, मथुरा में एज वेल एज अफगानिस्तान में देखने को मिलते हैं। तो कुषाण्स थे जिन्होंने अपने आप को देवापुत्रा सन ऑफ गॉड का टाइटल दिया और उनका स्टैचू जो इनके पावरफुल रूलर कनिष्क हैं, कनिष्क का हमें स्टैचू देखने को मिलता है मथुरा में, जो कि आपकी बुक में दे रखा है, जिसका हेड नहीं है, हेडलेस है, ठीक है, हेडलेस है। इससे रिलेटेड इमेज बेस्ड क्वेश्चन भी आ सकता है। आई थिंक मैंने भी डाला है वही वाला क्वेश्चन, देखते हैं इस चैप्टर से कौन सा इमेज बेस्ड क्वेश्चन है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कहता है, early Tamil literature, early Tamil literature, the Sangam text also mention the different categories of people living in the villages. Match the following columns of these categories with the, uh, with the people in the social strata. तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि भाई जो संगम टेक्स्ट में हमें देखने को मिलता है पीपल को डिवाइड कर रखा था कैटेगरीज में, तो आपको मैच करना है। तो ये मैच वाला क्वेश्चन है। तो अदिमई के लिए क्या आप लगाओगे, देखो आपको ये तो आपको फैक्चुअल क्वेश्चन है, आपको रटा होना चाहिए, आपको पता है तो पता है, वरना नहीं आता तो मुश्किल है करना। देखो आपको एक पता है अदिमई को स्लेव कहते हैं, अगर आपको इतना पता है तो आप तब भी फिफ्टी फिफ्टी पहुंच सकते हो। सो यहाँ पर वन के लिए थ्री होना चाहिए, वन के लिए थ्री यहाँ भी है यहाँ भी है, ये दोनों नहीं हो सकते। अब देखो यहाँ पर मैं आपको सिंपल बता दूं, अदिमई यूज़ किया जाता था स्लेव्स के लिए। यहाँ पर जो वेलालर होते थे वो कौन होते थे? वो होते थे लार्ज लैंड ओनर्स, और उझावर होते थे प्लोमैन, ठीक है। तो टू के लिए यहाँ पर वन होगा, सो क्या बनाएंगे इसके लिए हम थ्री, ठीक है। उसके बाद सेकंड के लिए वन, और उसके बाद यहाँ पर ये जो उझावर है उसके लिए सेकंड। तो ये कहाँ पर दे रखा है वन, थ्री वन टू, तो थ्री वन टू ये वाला इसका करेक्ट आंसर होगा। ये याद रख लेना, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से इस वाले you know topic से आ सकते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या कहता है कि यहाँ पर आपको बताना है मोस्ट पावरफुल महाजनपद सिक्स से फोर्थ सेंचुरी बी सी ई के अंदर, सो वो है मगध, ठीक है। क्यों बना, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Why Magadha became the most powerful Mahajanapada from sixth to fourth century, क्या इसके रीजंस थे। सिक्स मार्क का, थ्री मार्क का या फिर एट मार्क का क्वेश्चन आराम से बन सकता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कहता है कि किसने अपॉइंट किया धम्म महामत्तास को, तो बताओ बताओ बताओ, समुद्रगुप्त ने अडॉप्ट किया, अपॉइंट किया या बिंबिसार ने, ठीक है, या पांड्या रूलर ने, नहीं अशोका ने, हमें पता है सर अशोका ने। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कहता है, असर्शन रीजन वाला क्वेश्चन है कि पांच मेन पॉलिटिकल सेंटर हमें देखने को मिलते हैं, कौन कौन से, पाटलिपुत्रा, तक्षशिला, उज्जैनी, तोशली, स्वर्णागिरी। उसके बाद इसका रीजन ये है कि the vast empire, the vast empire was not controlled by a uniform administrative system. तो जो वास्ट एम्पायर था उसको यूनिफॉर्म एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम से नहीं चलाया जा सकता था और मतलब नहीं कंट्रोल किया जा सकता था यूनिफॉर्म एक जैसा एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम से। और अशोका ने क्या किया, try to hold his vast empire together by propagating Dhamma. Dhamma का यूज़ किया ताकि उसका एम्पायर अच्छे से वो रहे, ठीक है। उसने अपॉइंट किया स्पेशल ऑफिसर्स को, धम्म महामत्तास को, ताकि धम्म का मैसेज फैले। पहली स्टेटमेंट क्या सही है? हाँ जी, पांच मेन पॉलिटिकल सेंटर थे और सही भी दे रखे हैं। दूसरी स्टेटमेंट क्या सही है? देखो आपका जो टॉपिक है कि कैसे एडमिनिस्ट्रेशन होता था मौर्यन एम्पायर का, उसमें दे रखा है कि यहाँ पर वास्ट एम्पायर जो था ना उसको एक यूनिफॉर्म एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम से नहीं चलाया जा सकता, जो कि सही बात भी है। अशोका ने धम्म के थ्रू इसको चलाया और अलग-अलग एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम यहाँ पर हर प्रोविंस में अडॉप्ट किए, लगाए, ताकि यहाँ पर, अ, अब यहाँ पर वो you know control कर सके, एडमिनिस्ट्रेशन कर सके। और धम्म के लिए उन्होंने क्या किया, स्पेशल ऑफिसर्स जो धम्म महामत्ता जिनको हम कहते हैं उनको यहाँ पर इन्होंने क्या किया, अपॉइंट किया। तो दोनों स्टेटमेंट सही हैं, लेकिन क्या आपको दोनों में कोई कनेक्शन दिख रहा है? अब देखो ये तो हो नहीं सकता क्योंकि दोनों स्टेटमेंट सही हैं। अब इन दोनों में, इन दोनों में आपको पता लगाना है कि क्या कनेक्शन है या नहीं, यानी फिफ्टी फिफ्टी है। फिफ्टी परसेंट चांस आपके सही करने के हैं, फिफ्टी परसेंट गलत करने के। तो देखो यहाँ पर आपको कोई भी नहीं दिख रहा लिंक, क्योंकि यहाँ पर बता रखा है कि पांच मेन पॉलिटिकल सेंटर थे, ठीक है। यहाँ पर बता रखा है कि जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो एक यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म मतलब कोई भी जो एम्पायर है, वास्ट एम्पायर, उसको एक सिंपल, एक सेम एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम से नहीं चलाया जा सकता। फिर यहाँ पर धम्म के बारे में बता रखा है और धम्म महामत्तास के बारे में कोई कनेक्शन नहीं है दोनों के बीच में। There is no connection between assertion and reason. So the answer will be B, both A and R true, दोनों सही हैं। हम ये नहीं बोल रहे कि दोनों मतलब कोई गलत है इनमें से। Both A and R is true but R is not the correct explanation of A.
फिफ्टींथ क्वेश्चन है, देखो मैंने यही वाली इमेज लगा रखी है। सो यहाँ पर कौन सा यहाँ पर आइडेंटिफाई करना है गिवन इमेज, तो किसके बारे में स्कल्पचर है गुप्ता किंग का, मौर्यन किंग का, कुषाण किंग का या चोला किंग का। सो कुषाण किंग का ये हमें देखने को मिलता है कनिष्क, ठीक है, कनिष्क जो कि powerful, one of the powerful ruler थे of Kushan dynasty. Chapter number three पे हम आ गए हैं, आधा घंटा हमारा बीत गया है। आई होप यहाँ पर सिक्सटी मिनट से कम की वीडियो रहे ताकि आपको देखने में भी आसानी हो, लेकिन कोई बात नहीं, हमें अच्छे से सारे MCQs को करना है क्योंकि देखो समझाने में टाइम वगैरह लगता है थोड़ा बहुत, तो you can cooperate with me. तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर है, which of these rulers followed endogamy. Endogamy marriage जो कि विद इन यूनिट होती है या फिर caste. So Satavahans, Pandyas, Mauryans, none of these. तो सातवाहन्स मैरिज करते थे, रूलर फॉलो करते थे endogamy. Which of the second question, which of the following was one of the occupation of Kshatriya. तो क्षत्रिय का हमें देखने को मिलता है यहाँ पर कौन सा ऑक्यूपेशन था, तो perform sacrifice and give gifts, या फिर टीच करना वेदास को, ट्रेड करना, एग्रीकल्चर करना। तो यहाँ पर हमें वर्ण सिस्टम देखने को मिलता है। सो द वर्ण सिस्टम जहाँ पर हमें टॉप पे देखने को मिलते हैं ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्राज। तो ब्राह्मण, ठीक है, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्राज। तो यहाँ पर क्षत्रिय का काम क्या था इसके अकॉर्डिंग, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, तो परफॉर्म करना sacrifice and give gifts to teach Vedas, ठीक है, या फिर यहाँ पर ट्रेड या फिर agriculture. So get sacrifice perform and give gifts, ठीक है, गिफ्ट तो दिया करते थे लेकिन यहाँ पर आना चाहिए था गेट सेक्रीफाइस परफॉर्म, तो हमारा ए हो जाता। थोड़ी सी यहाँ पर भी मुझे मिस्टेक लग रही है क्वेश्चन में, क्योंकि देखो वेदास को टीच करना यहाँ पर नहीं था, वेदास को टीच करते थे ब्राह्मण्स, ट्रेड और एग्रीकल्चर करते थे वैश्यास, और शूद्राज इनको सर्व करते थे। तो क्वेश्चन यहाँ पर ये बनेगा कि पहली स्टेट, पहला यहाँ पर option get sacrifice performed and give gifts, किसको गिफ्ट दिया करते थे? ब्राह्मण्स को, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। उसके बाद यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन है, Panini's Ashtadhyayi is a work on. तो पाणिनि का जो अष्टाध्यायी यहाँ पर ये जो किताब है वो किसके बारे में है? संस्कृत ग्रामर, संस्कृत की History या फिर मंत्रास या फिर प्लेज। तो that is about the Sanskrit grammar. उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर है, किस टाइप की मैरिज में वीमेन के सेवरल हस्बैंड्स होते हैं। तो type of marriages are very very important, देख लेना। तो यहाँ पर हमें आंसर देखने को मिलेगा दैट इज पॉलीएंड्री, ठीक है, पॉलीगैमी इसका अपोजिट है। और एंडोगैमी में क्या होता है, विद इन यूनिट होती है, एक्सो में, एक्सो मतलब बाहर, exo outside, outside the caste, यहाँ पर विद इन द कास्ट, ठीक है। पॉलीगैमी में एक मैन की काफ़ी सारी वाइफ्स होती हैं, तो वाइफ्स मल्टीपल, ठीक है, एक मैन की। पॉलीएंड्री में हमें देखने को मिलता है कि जो एक वाइफ होती है उसके क्या होते हैं, मल्टीपल हस्बैंड्स होते हैं।
क्वेश्चन नंबर यहाँ पर फाइव है, किसका मतलब होता है कि डिसेंट ट्रेस करना फादर से सन की तरफ या फिर सन से ग्रैंड सन, जो कि एक तरीके से प्रोसेस चलता रहता है। तो यहाँ पर फादर एक कीवर्ड है, तो उसे हम कहेंगे दैट इज़ किनफॉल्क है, पैट्रीलिनी है, मैरिज या फिर पॉलीगैमी है, तो उसे हम कहेंगे पैट्रीलिनी। और यहाँ पर अगर मदर गिवन होता, मदर, तो मदर गिवन होता तो हम मैट्रीलिनी बोलते हैं। जब तो हम यहाँ पर पैटर्नल अंकल बोलते हैं अपने यहाँ पर चाचा को या फिर फादर की साइड से जो भी उनके फादर के भाई होते हैं, ब्रदर्स, या मदर की साइड से होते हैं तो मैटरनल बोलते हैं। Question number six is which of these is the most important Dharmashastra. तो इसमें से कौन सा मोस्ट इंपॉर्टेंट धर्मशास्त्र है? मनुस्मृति है, महाभारत है, ऋग्वेद है, नन ऑफ दीज। तो यहाँ पर है मनुस्मृति, मनुस्मृति एक धर्मशास्त्र है, ठीक है, लॉ बुक है। उसके बाद question number seven is which of the following statement is incorrect about the duties. तो जो चांडाल्स की ड्यूटीज लिखी है मनुस्मृति में, उन, उन उसके रिगार्डिंग कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? इनकरेक्ट कीवर्ड है इनकरेक्ट। ये गलती मत करके आ जाना, बहुत रिग्रेट फील होगा एग्जाम में कि करेक्ट, करेक्ट गिवन था लेकिन मतलब इनकरेक्ट गिवन था लेकिन आपको लगा करेक्ट है, आपका ध्यान नहीं गया और आप उसके अकॉर्डिंग उसको गलत कर आए आने के बावजूद भी, ठीक है। तो आपको इस पर फोकस करना है, कीवर्ड पे ध्यान रखना है। इनकरेक्ट पता लगाने हैं duties of Chandals. So they had to live and they had to live on the outskirts of the village, ठीक है। They had to use discarded utensils, तो बेकार यूज़ करने पड़ते थे उन्हें। They were suppose to wear old clothes of the villagers, old clothes of the villagers and ornament made of from shells. Shells के यहाँ पर ऑर्नामेंट पहनने पड़ते थे उनको, नहीं आयरन के। तो आराम से चमक गई statement, C will be the incorrect, मतलब करेक्ट आंसर है लेकिन स्टेटमेंट इनकरेक्ट है with regard to the duties of the Chandals, जो कि लिखी है मनुस्मृति में। तो यहाँ पर आपको एक और क्वेश्चन देखने को मिल रहा है कि ड्यूटीज चांडाल्स की कहाँ लिखी है मनुस्मृति में। और यहाँ पर ये भी आप पढ़ लो, ये भी सही स्टेटमेंट है, उनकी ड्यूटी थी सर्व करना as an executioner and dispose करना पड़ता था उन्हें उनकी बॉडीज़, उनकी डेड बॉडीज़ जिनका कोई भी रिलेटिव नहीं है। तो ये जो ड्यूटीज़ हैं चांडाल्स की बहुत इंपॉर्टेंट है। थ्री या फिर एट मार्क का क्वेश्चन बनेगा, पढ़ लेना इसको। क्वेश्चन नंबर एट क्या है, which which ideas were considered supreme that they influence social practices of all people in ancient times. तो कौन सा आइडिया था जिसको बहुत सुप्रीम माना जाता था एंशिएंट टाइम में, जिसको लोग बहुत ज़्यादा फॉलो करते थे with regard to social practice, social society में क्या क्या हमें फॉलो करना है। तो क्षत्रिय, ठीक है, या फिर untouchable, Brahmanical, none of these. तो ब्राह्मणिकल आइडियाज़ था, ब्राह्मणिकल आइडिया में तो हमें वर्ण सिस्टम देखने को मिलता है, ठीक है, इसको लोग बहुत फॉलो करते थे। ये सोशल प्रैक्टिस का एक हमें देखने को मिलता है आइडिया था, सुप्रीम आइडिया, और इसको लोग फॉलो करते थे सभी पीपल एंशिएंट टाइम में। लेकिन बाद में इसका जो हमें देखने को मिलता है जब बुद्धिज़्म जैनिज़्म आ जाते हैं तो इसका हमें रोल थोड़ा कम होता हुआ देखने को मिलता है। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कहता है, यहाँ पर आपको बतानी है, स्टेटमेंट कंसिडर करनी है गोत्र से रिलेटेड।
So which of the following statement is correct, correct पूछी है about the classification of people in terms of gotra under Brahmanical practice around thousand B C E onwards. तो यहाँ पर आपको, यहाँ पर देखो आपको ना गोत्र देख लो और ये देख लो कि आपको करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, पढ़ने लग जाओ। मैरिज के बाद वीमेन को अपना फादर का गोत्र यहाँ पर गिव अप करना पड़ता था, ठीक है, सही स्टेटमेंट है बिल्कुल। उनको यहाँ पर अपना जो, जो हस्बैंड है, अपने जो हस्बैंड है उनके गोत्र को अडॉप्ट करना पड़ता था, सही स्टेटमेंट है, हमने पढ़ा है जो भी रूल्स थे विद रिगार्ड टू गोत्र। अनदर इंपॉर्टेंट रूल ये था कि जो मेंबर है सेम गोत्र के वो मैरी भी नहीं कर सकते बिकॉज उनको एक ही फैमिली का, दूर की फैमिली का पार्ट मान लेते हैं। तो सारी स्टेटमेंट सही है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये भी बन सकता है कि मेंबर ऑफ सेम गोत्र कुड नॉट, कुड मैरी, ये नहीं आया तो स्टेटमेंट क्या हो जाती हमारी, ए और बी वाली सही हो जाती, ये वाली गलत हो जाती। तो थोड़ा फोकस रखना, नॉट लिखा है क्या लिखा है, थोड़ा ध्यान से पढ़ना, इतनी जल्दी भी नहीं है बिकॉज ये आपको एक नंबर दिला देगा या फिर आपका एक नंबर कम भी करवा देगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है, रूलर जिन्होंने क्या किया, एक तरीके से जिनका जो नेम है वो उनकी मदर के नेम पे है, जैसे कि गौतमी पुत्र श्री सतकर्णी, ये रूलर हैं। अगर आपको ये पता है कि वो कौन सी डायनेस्टी के रूलर हैं तो आप आंसर दे सकते हो शाक्स, सातवाहन्स, कुरुज या मौर्यंस। तो वो सातवाहन्स थे जिन्होंने अपनी मदर की जो एक तरीके से लीनेज है उसको फॉलो किया और अपनी मदर के नेम के आगे वो, मतलब अपने नेम के आगे वो अपनी मदर का नेम जोड़ा करते थे। गौतमी पुत्र श्री सतकर्णी, यानी गौतमी का पुत्र श्री सतकर्णी, ठीक है, पावरफुल रूलर थे सातवाहन डायनेस्टी के। याद रखना ये क्वेश्चन ही बन सकता है कि गौतमी पुत्र श्री सतकर्णी कौन सी डायनेस्टी के रूलर थे, Satavahana. Question number eleven is identify करना है given image from the following options. तो स्टेटमेंट को, इसको देखो, इमेज को बताओ किसके बारे में है, Krishna and Arjun stone sculpture है या चीफ एंड फॉलोवर है जो कि हमने, हमें देखने को मिलता है सांची से, या फिर chief and his follower stone sculpture from Amravati, या फिर नन ऑफ द अबोव। तो कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं पिक्चर हमारी बुक में, आपको पता लग जाएगा जब आप बुक को रीड करोगे, ज़्यादा पिक्चर नहीं है, सबको कर लोगे तो भी यहाँ पर कुछ नहीं बिगड़ने वाला, एक क्वेश्चन तो आ-, आएगा आराम से। और ये इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर की पिक्चर। तो ये है एक उनकी चीफ और उनकी फॉलोवर की, जो कि हमें देखने को मिलती है अमरावती से। तो देखो ये आपको पता है चीफ एंड फॉलोवर की है, लेकिन आपको ये भी पढ़ना है कि सांची में देखने को मिली या फिर अमरावती में, तभी आप, आपसे ये क्वेश्चन बनेगा। तो C will be the correct answer. Question number twelve is assertion reason वाला क्वेश्चन है। तो वी एस सुक्थांकर एक नोटेड इंडियन संस्कृत, संस्कृतिस्ट थे, जिनको अ, काम दिया गया कि उन्हें प्रिपेयर करना है क्रिटिकल एडिशन ऑफ महाभारत, जिसमें क्या था कि उन्हें संस्कृत जो मनुस्क्रिप्ट्स हैं, अलग-अलग जो पार्ट हैं हमारे कंट्री के, वहाँ पर जो महाभारत से रिलेटेड संस्कृत मनुस्क्रिप्ट्स हैं उनको कलेक्ट करके एक टेक्स्ट बनाना है महाभारत का, ठीक है। इसका रीज़न क्या दे रखा है, first historians accepted the text written in Sanskrit as the main source. पहले उन्होंने संस्कृत को यूज़ किया एज अ टेक्स्ट, बाद में उन्होंने पाली, प्राकृत, तमिल जैसे जो टेक्स्ट है उन पे फोकस किया ताकि वो सोशल हिस्ट्रीज़ के बारे में पता लगा सकें। तो यहाँ पर पहले आप देखो कि स्टेटमेंट कौन सी सही है कौन सी गलत है, ताकि आपको उसके बारे में पता लगे। तो देखो पहली स्टेटमेंट सही है बिल्कुल, क्योंकि वी एस सुखथांकर को काम दिया गया था, आपने पढ़ा होगा, पहला ही टॉपिक है बुक का चैप्टर थ्री का। उसके बाद यहाँ पर हिस्टोरियंस क्या करते हैं, उन्होंने पहले संस्कृत जो टेक्स्ट है उस उसको देखा ताकि वो सोशल history के बारे में पता लगा सकें। बाद में उन्होंने पाली, प्राकृत, तमिल जैसे टेक्स्ट को भी देखा। ये भी स्टेटमेंट सही है, लेकिन क्या कोई दोनों स्टेटमेंट में आपको रिलेशन देखने को मिल रहा है? ये तो हो नहीं सकते दोनों ऑप्शन, ठीक है। अब ये फिफ्टी फिफ्टी आपका फिर से हो गया। सो यहाँ पर देखो कोई भी दोनों में लिंक नहीं है, ये स्टेटमेंट अपनी इंडिपेंडेंट अलग है, ये इंडिपेंडेंट है। ये बताती है वी एस वी एस सुखथांकर को काम दिया गया, और ये बताती है पहले उन्होंने संस्कृत टेक्स्ट को देखा हिस्टोरियंस ने, और बाद में वो पाली, प्राकृत, तमिल जैसे टेक्स्ट को देख रहे हैं, बस। तो इसका आंसर होगा बी। तो दोनों सही है लेकिन आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है एक ही। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कहता है कि पैट्रिलिनी का मतलब होता है डिसेंट, ट्रेस करना, डिसेंट फादर से सन, सन से मतलब from father to son, son से ग्रैंड सन की तरफ, एंड सो ऑन। रीजन कहता है patrilineal was prevalent even before the Mauryan period, yet Mahabharat strengthen it. तो पैट्रिलिनी प्रेवेलेंट था इवन बिफोर मौर्यन पीरियड से भी पहले प्रेवेलेंट था पैट्रिलिनी, और महाभारत ने इसको स्ट्रेंथन कर दिया। क्या लगता है आपको? देखो देखो पहली स्टेटमेंट सही है बिल्कुल, यहाँ पर पैट्रिलिनी का मतलब ये होता है, हमने अभी MCQ भी देखा है इससे रिलेटेड। लेकिन दूसरी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है बिकॉज यहाँ पर पैट्रिलिनी इतना प्रेवेलेंट नहीं था before Mauryan empire, Mauryan period, उसके मतलब था तो सही लेकिन उससे उसके बाद ज़्यादा प्रेवेलेंट हमें देखने को मिलता है। तो स्टेटमेंट जो ये आर वाली है ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, रीज़न ये फॉल्स है। सो ए ट्रू है, आर फॉल्स है, इसका आंसर सी होगा क्योंकि पैट्रिलिनी सही है और दोनों में यहाँ पर कनेक्शन ढूंढने की ज़रूरत ही नहीं है बिकॉज जब यहाँ पर आर फॉल्स है तो, तो इसका आंसर सी होगा। आई होप आप सभी के क्वेश्चन सही जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर fourteen is the earliest inscription, जो पहले सबसे पहले इंस्क्रिप्शन किस में लिखे गए थे, किस मटेरियल के ऊपर? So paper, metal, stone, wood. तो देखो आप स्टोन के ऊपर लिखे गए थे, ठीक है। उसके बाद अशोका ने पिलर्स के ऊपर भी यहाँ पर लिखवाना शुरू किया। बाद में हमें और भी कॉपर पे, कॉपर प्लेट पे और भी चीज़ों पे देखने को मिलता है इंस्क्रिप्शन। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, how many verses are there in Mahabharata. Mahabharata में कितने वर्सेज हैं? तो यहाँ पर कितने वर्सेज हैं? वन लाख वर्सेज हैं। तो यहाँ पर वी एस सुखथांकर ने किस तरीके से नाइनटीन नाइनटीन में उन्हें काम दिया गया, ठीक है, और यहाँ पर कितने वर्सेज हैं, ये सारी इन्फॉर्मेशन याद रखना, तो इससे वन मार्क के क्वेश्चन बन सकते हैं, मैंने आपको बता दिया। चलते हैं चैप्टर नंबर फोर की तरफ।
ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है वन मार्क के लिए, काफ़ी सारी यहाँ पर चीज़ें हैं, ठीक है, वन मार्क के लिए तो करते हैं हम। तो पहला यहाँ पर क्वेश्चन है कि कौन सा सिंबल बताता है एम्प्टी सीट, एम्प्टी सीट को सिंबलाइज करता है। तो यहाँ पर एम्प्टी सीट जो है वो क्या सिंबलाइज करता है? तो यहाँ पर पहला सरमन जो बुद्धा ने दिया, या फिर event in the life of Buddha, या फिर विजडम बुद्धा का, या फिर मेडिटेशन ऑफ बुद्धा। तो मेडिटेशन ऑफ बुद्धा शो करता है ये, क्योंकि देखो फर्स्ट सरमन, पहली स्पीच के लिए तो यहाँ पर व्हील है, ठीक है, तो हमें व्हील देखने को मिलता है। और यहाँ पर मेडिटेशन यानी एनलाइटनमेंट, तो एनलाइटनमेंट के लिए हमें देखने को मिलता है क्या यूज़ कर रखा है इन्होंने, एम्प्टी सीट, ठीक है। और यहाँ पर हमें एक और चीज़ देखने को मिलती है जो कि है स्तूपा। स्तूपा क्या शो करता है? स्तूपा शो करता है death of Gautam Buddha, death of Gautam Buddha है जिसको हम महापरिनिर्वाण कहते हैं। सो महापरिनिर्वाण या फिर निबाना, महापरिनिबाना, N I double B A N A, निबाना भी आप बोल सकते हो। महा, महापरि तो आएगा, निबाना, महापरिनिबाना, ठीक है, कोई भी आप बोल सकते हो। यहाँ पर question second is new tradition जो है बुद्धिज्म का, उसको क्या बोला गया? Shwetambar, Digambar, Hinayana, Mahayana. So that was, यहाँ पर कौन सा आने लगा, तो वो था महायान, ठीक है, महायान बुद्धिज्म यहाँ पर नया ट्रेडिशन आया था। उसके बाद question number three is a form of Buddhism within which Vishnu was worshipped. तो एक नया फॉर्म ऑफ बुद्धिज्म आया था जहाँ पर विष्णु को as a principal deity, as a principal deity उन्हें पूजा जाने लगा। तो वो क्या था? ब्राह्मणिज्म है, वैष्णविज्म है, शैविज्म है, या फिर भागवत, भागवतिज्म है। सो दैट इज़ वैष्णविज्म, ठीक है। वैष्णविज्म में विष्णु की पूजा होती है, शैविज्म में शिवा की। तो यहाँ पर अगर मैं शिवा लिख देता तो क्या आंसर होता? ऑप्शन आपका सी होता। अब यहाँ पर बीस का आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर है कि किसने मनी प्रोवाइड करी सांची स्तूपा की प्रिजर्वेशन के लिए? तो John Marshall, Begum of Bhopal, Alexander Cunningham, none of the above. तो किसने मनी प्रोवाइड करी for the preservation of Sanchi Stupa? So वो थे बेगम्स ऑफ भोपाल। तो जो बे-, बेगम्स थी भोपाल की, शाहजहां बेगम, सुल्तान जहान बेगम, उन्होंने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया सांची स्तूप को स-, यहाँ पर प्रिजर्व करने के लिए, ठीक है। और इसी स्टेटमेंट के साथ मैंने आपको पांचवें का आंसर भी बता दिया है, ठीक है। सो यहाँ पर which of these was not the Begum of Bhopal, तो ये दोनों तो बेगम थी, Noorjahan Begum was not the Begum of Bhopal. Question number यहाँ पर सिक्स हमें देखने को मिलता है, what was the balcony like structure in the stupa called. तो बालकनी लाइक स्ट्रक्चर स्तूपा में हमें क्या देखने को मिलता है, क्या कहते हैं उसको? सो हर्मिका। तो यहाँ पर आप एक तरीके से देख सकते हो। तो ये अगर मैं यहाँ पर बनाऊँ एक स्ट्रक्चर स्तूपा का, तो हमें क्या देखने को मिलेगा और कैसा हम बना सकते हैं, बन जाए। तो देखो इसको हम कहते हैं अंडा, that is this is balcony harmika. और ये वाला जो हमें बेस देखने को मिलता है दैट इज यहाँ पर क्या दे रखा है, यष्टि, Y A S H T I S T. और ऊपर जो हमें इसके ऊपर देखने को मिलता है सबसे टॉप पे, दैट इज छतरी, छतरी, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन्थ इज कि according to Jainism that last Tirthankar, Tirthankar मतलब टीचर्स, तो टीचर कौन थे जैनिज्म के लास्ट टीचर? सो वो कौन थे, कौन थे जल्दी बताओ मुझे। सिद्धा, यहाँ पर सिद्धार्थ, ठीक है, लॉर्ड महावीरा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर एट बोलता है कि जो ग्रेट टीचर्स है जैनिज्म में, तो जो ग्रेट टीचर्स है जैनिज्म में उन्हें क्या बोलते हैं? तीर्थंकर, जाटक, जिनाज या फिर वर्धमंस। तो उन्हें टीचर्स बोलते हैं, मतलब टीचर्स को क्या बोलते हैं? तीर्थंकर बोलते हैं। So Tirthankars equals to teachers in Jainism. Question number nine is stupas were raised, stupas को कहाँ बनाया गया? ओवर बुद्धा's रेलिक या फिर एक ऐसी प्लेस पे जो कि बुद्धा से कनेक्टेड है, बुद्धा की लाइफ से, या फिर over relics of members of Sangha, Sangha के जो मेंबर हैं उनके रेलिक्स के ऊपर, या फिर as an object of devotion by Buddhist monasteries. So इसका जो आंसर देखने को मिलेगा वो है बुद्धा के रेलिक्स के ऊपर, ठीक है। ये भी आप बोल सकते हो at places connected to Buddha's life, तो जो प्लेसेस कनेक्ट है बुद्धा की लाइफ से, लेकिन ये इतना अप्रोप्रिएट नहीं लग रहा, ठीक है। ये बहुत अप्रोप्रिएट है, जो बुद्धा की रेलिक्स थी उनके द्वारा यूज़ किया गया सामान है, तो उसको वहाँ पर एक जगह पर रख के उसके ऊपर स्तूपा बनाया गया। क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पर बोलता है कि वो कौन सी पहली वुमेन थी जिन्होंने वो भिक्खुनी बनी। तो एक संघ सिस्टम चला था, संघ में पहले वीमेन को अलाउ नहीं करते थे, लेकिन यहाँ पर आनंद जो कि एक डिसाइपल थे गौतम बुद्ध के, उन्होंने परसुएट किया कि भैया आप वीमेन को भी अलाउ करो भिक्खुनी, भिक्खुनी बनने, ताकि वो जो मैन ज्वाइन करते थे उन्हें भिक्खु कहते थे और वीमेन को भिक्खुनी। तो वो पहली कौन सी मदर, पहली कौन सी यहाँ पर यू नो वीमेन थी जो कि बनी भिक्खुनी, जिन्होंने ज्वाइन किया संघ को। सो दैट वाज महाप्रजापति गौतमी, जो कि फॉस्टर मदर थी गौतम बुद्ध की। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कहता है, which of the pair is correctly match. तो कौन सा करेक्ट मैच है? लुम्बिनी बर्थ प्लेस है गौतम बुद्धा का, बोध गया में इन्होंने एनलाइटनमेंट अटेन किया, ज्ञान की प्राप्ति हुई, सारनाथ में इन्होंने पहला सरमन दिया। तो यहाँ पर सारी स्टेटमेंट, हाँ जी सारी स्टेटमेंट सही है। लुम्बिनी बर्थ प्लेस है बोध गया में और यहाँ पर इन्होंने एनलाइटनमेंट अटेन किया, सारनाथ में पहली स्पीच दी। और एक और याद रख लो, खुशी, खुशी नगर, ठीक है, ये आप करने के बाद खुश हो गए तो खुशी नगर एक और आप याद रखो, दैट इज ये रिलेटेड है डेथ ऑफ गौतम बुद्ध, और डेथ को मैंने बताया महापरिनिर्वाण या फिर महापरिनिब्बाना कहते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कहता है कि according to which Buddhist text, एक ऐसे बुद्धिस्ट टेक्स्ट के अकॉर्डिंग अशोका ने क्या किया, जो बुद्धा के रैलिक्स थे उन्होंने क्या किया, उसको हर टाउन में एक तरीके से इंपॉर्टेंट टाउन में आ, क्या करवाया, उन्होंने उन्होंने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया और ऑर्डर दिया कि भाई इनके ऊपर, इन रैलिक्स के ऊपर जो स्तूप है उसका कंस्ट्रक्शन होना चाहिए। तो वो कौन सा टेक्स्ट है जिसमें ये बात लिखी है? अशोका वदाना, महापरिनिब्बाना, सुत या फिर सुत पिटक या फिर वसंत जाटक। तो आंसर है अशोका वदाना। तो अशोका वदाना एक टेक्स्ट है जिसमें क्या लिख रखा है, बुद्धिस्ट टेक्स्ट है, बता रखा है कि अशोका ने ऑर्डर दिया अपने ऑफिसर्स को कि बुद्धा के रेलिक्स को जगह जगह डिस्ट्रीब्यूट करके उनके ऊपर स्तूपास बनवाओ, और ऐसा माना जाता है कि कई सारे स्तूपास बनवाए अशोका ने।
Question number thirteen is assertion दे रखा है कि लॉर्ड महावीरा को माना जाता है कि रियल फाउंडर है जैनिज्म के और फाउंडर है बुद्धिज्म के लॉर्ड महावीरा। सिंपल है, बहुत सिंपल है, लॉर्ड महावीरा को रियल फाउंडर माना जाता है, ठीक है, रियल फाउंडर माना जाता है लेकिन रियल फाउंडर है नहीं है। रियल फाउंडर ऋषभ देव थे, ऋषभ, ठीक है, Rishabh Dev was the real founder of, you know, was not the real founder, was the founder of Jainism, but Lord Mahavira को रियल फाउंडर मानते हैं बिकॉज इन्होंने जैनिज्म को बहुत प्रमोट किया, बहुत ज़्यादा स्प्रेड करवाया। यहाँ पर जो फाउंडर है बुद्धिज्म के वो कौन थे? वो लॉर्ड महावीरा थोड़ी थे, that was the Gautam Buddha. तो यहाँ पर A statement is true but R is false. Question number fourteen है, हेजोग्राफी क्या होता है? सो हेजोग्राफी बायोग्राफी होती है या अचीवमेंट होती है या फिर हट होता है विद अ पॉइंटेड रूफ या none of the above. So hut with a pointed roof कुत्तागरशाला होता है, कुत्तागरशाला, ठीक है। तो ये वाला भी क्वेश्चन आ सकता है। अचीवमेंट जो होती है वो इसमें नहीं होती है। बायोग्राफी, यस बायोग्राफी, बायोग्राफी होती है। सो बायोग्राफी ऑफ एनी संत और रिलीजियस लीडर इज दी हैगियोग्राफी और हेजोग्राफी, जो आपको बोलना है बोलो। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन यहाँ पर इमेज बेस्ड क्वेश्चन है, पिक्चर बेस्ड क्वेश्चन। ये आपको किसकी पिक्चर लग रही है? लॉर्ड विष्णु की, लॉर्ड महावीरा की, लॉर्ड शिवा की या फिर गौतम बुद्ध की? सो, ये जो है पिक्चर ये किसकी है? लॉर्ड महावीरा, जिनको हम बोलते हैं वर्धमन भी, twenty fourth and the last teacher of Jainism, ठीक है, जैनिज्म। सो जैनिज्म के यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं, जैनिज्म के लास्ट यहाँ पर ये टीचर थे लॉर्ड महावीरा। सो ये यहाँ पर हमने सभी जो भी Important questions हैं उनको किया। चैप्टर कहाँ से? चैप्टर वन से फोर तक। नेक्स्ट वीडियो में यहाँ पर बात करेंगे मोस्ट एक्सपेक्टेड जो कि MCQs आ सकते हैं बुक टू के। सो बुक टू में भी जो भी चार चैप्टर्स हमारे आ रहे हैं इस बार, उनके मोस्ट Important MCQs ऐसे ही करेंगे। तो आप वीडियो के लिए वेट कर सकते हो, मैं जल्दी अपलोड कर दूंगा। और यहाँ पर मैंने ये जो चैप्टर वन टू फोर है इनके लिए डेडिकेटेड चैप्टर वाइज अलग से पहले वीडियोस बना रखी हैं। अगर आपको और भी MCQs को प्रैक्टिस करना है तो you can check the playlist जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, और क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हो जो कि चैप्टर वाइज मैंने अपलोड कर रखे हैं। तो इनसे आपको थोड़े डिफरेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे ताकि आपके पास बहुत ज़्यादा मटेरियल हो जाए प्रैक्टिस के लिए। जितना प्रैक्टिस करोगे उतना सही रहेगा, ठीक है। और अगर आप और भी क्वेश्चन सॉल्व करना चाहते हो MCQs के, आपको और भी क्वेश्चन चाहिए या फिर Notes चाहिए, Complete Study Material चाहिए जिसमें आपको Notes मिलेंगे, चैप्टर वाइज फोर्टी MCQs मिलेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर, Map मिलेगा important, source based question, sample paper, mind map हर चैप्टर का। तो ये Paid मटेरियल भी अवेलेबल है, जिसको लेना है वो ले सकता है। अपनी प्रिपरेशन को बहुत अच्छा बना सकते हो, काफ़ी बच्चे ले चुके हैं, आप भी ले सकते हो। सो वन नाइन्टी नाइन में अवेलेबल है पर सब्जेक्ट, यानी कि Geography और Political Science के लिए भी अवेलेबल है वन नाइन्टी नाइन पर सब्जेक्ट। लेना है तो इस नंबर पे WhatsApp करो, पेमेंट के बाद मैं आपको पीडीएफ फॉर्म में सारा मटेरियल प्रोवाइड कर दूंगा, राइट।
सो यहाँ पर वीडियो को लाइक कर देना बिकॉज बहुत टाइम लगता है पीपीटी बनाने में। क्वेश्चन में यहाँ पर मैं रिसर्च के बेसिस पे रिसर्च करके भाई कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है उसके बाद लेकर आता हूँ। सो उसके बाद यहाँ पर मैं एक पर्टिकुलर MCQ को फ्रेम करता हूँ। सो बहुत टाइम लगता है, वीडियो को लाइक कर देना एंड प्लीज़ शेयर कर सको तो शेयर भी कर देना ताकि औरों को भी फ़ायदा हो। और यहाँ पर हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे जहाँ पर, अ, बुक टू से most important most expected MCQs हम करेंगे। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Right now this is the end of this video. Thanks for watching and as always God bless you all. One more thing, अपना स्कोर भी बताना कमेंट में कितना रहा, या तो चैप्टर वाइज या फिर ओवरऑल। 60 क्वेश्चन थे टोटल, 60 में से कितना आपका स्कोर रहा है, ठीक है। चलिए गॉड ब्लेस यू।